बीच का नमबर बीटविन नमबर बीच का नमबर इस हमें बीटविन नमबर फाइंड करने के दो तरीके हैं हम predecessor नंबर में प्लस 1 कर दें तो एक बाद का नंबर आजाएगा या हम successor नंबर में माइनस 1 कर दें तो एक पहले का नंबर आजाएगा करके देखते हैं 1s, 10s, 100, 1000, 10,000 99,998 में हम प्लस 1 कर देंगे तो एक बाद का नंबर आजाएगा 8 प्लस 1, 9 9 as it is, 9 as it is, 9 as it is, 9 as it is, 9 as it is क्या आया? 99,999 Second हम successor नंबर में माइनस 1 कर दे means 1,00,000 में हम क्या कर दें? माइनस 1 0 छोटा है, 1 बढ़ा है, माइनस नहीं होगा 0, 1 केरी लेके कितना हो जाएगा? 10 10 माइनस 1, 9 ये कितना हो जाएगा? 9 ये भी कितना हो जाएगा? 9 ये भी कितना हो जाएगा? 9 ये भी कितना हो जाएगा? 9 99,999 तीके यदि predecessor नंबर में plus 1 करेंगे तो एक बात का नंबर आजाएगा या successor नंबर में minus 1 करेंगे तो एक पहले का नंबर आजाएगा means between नंबर आजाएगा second, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, seventy one lakh, eighty five thousand, nine hundred and ninety nine यदि हम इसमें plus 1 करेंगे तो एक बात का नंबर आजाएगा ठीके, seventy one lakh, eighty five thousand, nine hundred and ninety nine में हम plus 1 करेंगे तो एक बात का नंबर आजाएगा nine plus one, ten का zero, carry one, nine plus one, ten का zero, carry one, nine plus one, ten का zero, carry one, five plus one, six, eight as it is, one as it is, seven as it is once, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, seventy one lakh, eighty six thousand चीके, या हम क्या करेंगे, सक्सेसर नंबर में, माइनस बन कर देंगे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, seventy one lakh, eighty six thousand and one seventy one lakh, eighty six thousand and one में हम क्या कर दें, one माइनस कर दें, तो एक पहले का नंबर आजाएगा one minus one, zero, zero as it is, zero as it is, six as it is, eight as it is, one as it is, seven as it is क्या मिला, seventy one, lakh, eighty six thousand, ओके next, नंबर, जस्ट बिफोर एंड, आफ्टर, अब हमें क्या करना है, कि one times hundred, thousand, ten thousand, lakh, eight lakh के पहले का नंबर निकालना है, eight lakh के बाद का नंबर निकालना है means हमें between नंबर दिया है, हमें predecessor निकालना है and successor निकालना है, ठीके, predecessor निकालने के लिए हम क्या करेंगे जो digit हमें दी है, उसमें minus one करेंगे, तो एक पहले का नंबर आजाएगा successor निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो digit हमें दी है, उसमें हम plus one करेंगे, तो एक बाद का नंबर आजाएगा करके देख नहीं 8 lakh मैं हमने करा minus 1 जब minus करेंगे तो एक पहले का नमबर आएगा 0 छोटा है 1 बढ़ा है minus नहीं होगा इसलिए 0 1 केरी लेगे कितना हो जाएगा 10 10 minus 1 9 1 केरी दे दिया 0 ने कितना हो गया 9 1 केरी दे दिया कितना हो गया 9 1 केरी दे दिया कितना हो गया 9 1 केरी दे दि कितना हो गया 9 8 ने 1 केरी दे दि तो 8 कितना हो गया 7 1 stands 100 1000, 10,000 lakh 7 lakh 99,999 is the predecessor of 8 lakh ठीक है, next हमें निकालना है successor, successor निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो digit हमें दी है, उस digit में हम करेंगे, plus 1, तो आ जाएगा successor, 0 plus 1, 1, 0, as it is 0, as it is 0, as it is 0, as it is 8, as it is क्या आया, 8,00, and 1, is the successor of 8,00, यहां क्या जाएगा, 7,00, 99,999, इधर क्या जाएगा, 8,00, and 1, next, once, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, 23 lakh, 99,999, का हमें predecessor निकालना है, successor निकालना है, predecessor निकालना है, तो जो digit दी है, उसमें हम minus 1 करेंगे, 23,99,999 में हम करेंगे minus 1, तो हमें एक पहले का नंबर मिल जाएगा, 9 minus 1, 8, 9, as it is 9, as it is 9, as it is 9, as it is 3, as it is 2, as it is क्या मिला, 23,99,998, is the predecessor of 23,99,999, अब हमें successor निकालना है, तो successor निकालने के लिए, जो digit हमें दी है, उस digit में हम क्या करेंगे, plus 1, तो हमें आगी की digit मिल जाएगे, 9 plus 1, 10 क 0, carry 1, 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 3 plus 1, 4, 2, as it is, 1, 10, 100, 1000, 10,000, Lakh, 10 Lakh क्या आएगा? 24 Lakh is the successor of 23 Lakh, 99,999 यहाँ क्या आएगा? 23 Lakh, 99,998 is the predecessor 24 Lakh is the successor Okay, in next class we will continue with our next topic Thank you